Guys, conjunction के बिना आप लेंथी सेंटेंसेस बना ही नहीं सकते हैं। छोटे छोटे सेंटेंसेस तो आप इजीली बना लेते हैं, लेकिन जब बात आती है दो सेंटेंसेस को कंबाइन करने की तो हमें ज़रूरत पड़ती है conjunction की, क्योंकि conjunction होते ही ऐसे वर्ड्स है जो दो या दो से ज़्यादा सेंटेंसेस, फ्रेजेस और क्लॉजेस को कनेक्ट करते हैं। सो गाइस, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए ऐसे conjunction का कलेक्शन लेकर आई हूँ जो कि बहुत ज़्यादा यूज़ में आते हैं। अगर आपने ये सीख लिए तो आप अलग तरह के सेंटेंसेस बहुत ही ईजिली बना सकते हैं। और इतना ही नहीं, मैंने काफ़ी सारे एग्जाम्पल्स आप लोगों के लिए लिए हुए हैं। हर छोटा सा छोटा रूल जो इन conjunction में फॉलो होता है वो सारा मैंने आप लोगों के साथ में शेयर किया हुआ है। सो गाइस, आप मेरे साथ वीडियो के एंड तक बने रहिए क्योंकि आज हम काफी अच्छे conjunctions विद एग्जाम्पल्स सीखने वाले हैं। Let's begin. Guys देखिए, आज के इस वीडियो में मैंने आप लोगों के लिए चार conjunction लिए हुए हैं। पहला है एज सुन एज, सेकंड है हमारा as long as, as far as और एज वेल एज। ये चारों conjunction देखने में सब अगर आप देखेंगे तो सभी की शुरुआत कहीं ना कहीं एज से हो रही है, लेकिन इनके में काफ़ी अंतर होता है, काफ़ी रूल्स इसमें होते हैं, इनकी हिंदी आइडेंटिफिकेशन भी काफ़ी अलग अलग होती है। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं guys as long as conjunction की, जिसका हिंदी मीनिंग होता है जब तक तब तक। अब कैसे सेंटेंसेस इसमें बनेंगे ये आपको ध्यान से समझना है। आपने हिंदी के सेंटेंसेस ऐसे सुने होंगे जैसे कि जब तक मैं यहाँ हूँ तब तक तुम अपना काम कर लो, जब तक वह यहाँ आएगी तब तक हम अपना काम कंप्लीट कर लेंगे, जब तक वह यहाँ है तुम उसकी मदद कर सकते हो। तो जब भी हिंदी वाले सेंटेंसेस में जब तक और तब तक आता है वहाँ हमें यूज़ करना होता है एज लॉन्ग एज। अब देखिए, ज़रूरी नहीं है कि जब तक आपने बोला है तो तब तक भी आप बोले। चलिए पहले हम कुछ सेंटेंसेस देखते हैं। जैसे यहाँ पर दिया हुआ है as long as I am here no one can harm you. जब तक मैं यहाँ हूँ तब तक कोई तुम्हें हार्म नहीं कर सकता है, कोई तुम्हें नुकसान नहीं पहुँचा सकता है। सो गाइस देखिए, हम लोगों ने क्या किया, जब तक के लिए हम लोगों ने एज लॉन्ग एज का यूज़ कर लिया। अब यहाँ पर ये जो तब तक आपको दिख रहा है ये कई लोग बोलते हैं और कई लोग नहीं बोलते हैं। तो हिंदी आपके ऊपर है, आप बोलना चाह रहे हैं तो भी ठीक है, नहीं बोलना चाह रहे हैं तो भी ओके। तो यहाँ पर हमें क्या करना है, जो हमारा फर्स्ट सेंटेंस कंप्लीट होगा उसके बाद हम लगाएंगे कॉमा। आप ये सपोज कर सकते हैं कि तब तक के लिए ये कॉमा यूज हो रहा है। एंड then आपको सेकंड सेंटेंस, इसके साथ एक रूल हमेशा आपको ध्यान रखना है कि एज लॉन्ग एज के बाद आने वाला सेंटेंस जो होता है वो या तो रहेगा प्रेजेंट में गाइस या फिर रहेगा वो पास्ट में, लेकिन फ्यूचर में नहीं रहेगा। मतलब हम ऐसा नहीं बोलेंगे कि as long as I will be here, as long as I will be here, ये आपको सेंटेंस नहीं बोलना है। आपको एज लॉन्ग एज के बाद जो सेंटेंस मतलब आपका रहेगा वो प्रेजेंट या फिर पास्ट में रहेगा। तो सेंटेंस आप फिर से देखिए क्या है, as long as I am here, जब तक मैं यहाँ हूँ, no one can harm you, तब तक आपको कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता है। तो सेंटेंस में क्या आया, जब तक तब तक। सेकेंड सेंटेंस देखते हैं, As long as she wants she can stay here. देखिए जब तक वह चाहे, as long as she wants, जब तक वह चाहे, she can stay here, तब तक वह यहाँ रुक सकती है, तब तक वह यहाँ ठहर सकती है। तो सेंटेंस हो गया कि जब तक वह चाहे, as long as she wants, तब तक वह यहाँ ठहर सकती है, she can stay here. तो आप ये कॉमा लगा देंगे तब तक के लिए। देखिए फर्स्ट वाला सेंटेंस में मैंने आपको कहा प्रेजेंट पास्ट में बनाना है, फ्यूचर में नहीं, लेकिन बाद वाला जो सेंटेंस है वो आप चाहे तो फ्यूचर में बना सकते हैं, लेकिन जो सेंटेंस एज लॉन्ग एज के साथ चलता है वो प्रेजेंट और पास्ट में आना चाहिए। She can stay here as long as she wants. Guys इसमें एक और चीज़ आपको ध्यान रखना है, कई स्टूडेंट्स पूछते हैं कि मैम इनको बीच में लगा सकते हैं या फिर इनको बाद वाले सेंटेंस में लगा सकते हैं या नहीं, तो बिल्कुल आप लगा सकते हैं। देखिए यहाँ पर ये दोनों सेंटेंसेस सेम है, आप यहाँ पर देखेंगे तो दिया हुआ है as long as she wants she can stay here, जब तक वह यहाँ चाहे वह यहाँ रुक सकती है। यही सेंटेंस को हमने यहाँ इधर ऐसे कर दिया है, ये वाला इधर और ये वाला इधर। तो she can stay here as long as she wants, मतलब जब तक वह चाहे तब तक वह यहाँ रुक सकती है। तो जब एज लॉन्ग एज आप सेंटेंस के बीच में ले रहे हैं तो आपको कॉमन नहीं लगाना है। तो सेंटेंस आगे पीछे भी हो सकता है। देखिए जैसे यहाँ पर दिया हुआ है as long as I am here no one can harm you, तो इसी सेंटेंस को आप ऐसे बना सकते हैं no one can harm you as long as I am here. तो देखिए आपका सेंटेंस बना no one can harm you as long as I am here. तो ये बाद वाला जो सेंटेंस था ये आपने, मतलब यहाँ पर ये जो सेंटेंस हमने स्टार्टिंग में लिया है उसको आपने क्या किया, बाद में ले लिया, तो ये भी आप कर सकते हैं। ठीक है, चलिए एक और सेंटेंस देखते हैं। As long as you work hard, जब तक आप मेहनत करते हो, you can make lots of money, तब तक आप बहुत सारे पैसे कमा सकते हो, बहुत सारे पैसे आप लोग कमा सकते हो या फिर अर्न कर सकते हो। तो as long as you work hard, जब तक आप मेहनत करते हो आप बहुत सारे पैसे बना सकते हो या फिर कमा सकते हो। कुछ और सेंटेंसेस, जब तक मैं यहाँ हूँ, तो सेंटेंस क्या हो गया guys, as long as I am here, या फिर जब तक मैं अपना काम कर रही हूँ, as long as I am doing my work. तो मैंने सेंटेंस देखिए किसमें लिया, प्रेजेंट में लिया, ना कि मैंने फ्यूचर में लिया। मैं ये नहीं बोलूंगी as long as she will come here, ये सेंटेंस आपका गलत हो जाएगा। अगर आपने सेंटेंस को ऐसे बनाया as long as she will come, तो देखिए आपने क्या किया, एज लॉन्ग एज के बाद में सेंटेंस कौन सा बना दिया, फ्यूचर, जो कि क्या है, गलत है। तो आप क्या करेंगे, एज लॉन्ग एज के बाद में आप बना देंगे प्रेजेंट में। तो as long as she comes, as long as she went, मतलब पास्ट में भी बना सकते हैं, या फिर as long as she spoke, as long as I stayed here, जब तक मैं यहाँ रुकी, इस तरह से। तो गाइस ध्यान रखिए, जब तक और तब तक के लिए आपको लगाना होता है एज लॉन्ग एज। गाइस हमारा नेक्स्ट conjunction यहाँ पर दिया हुआ है एज सुन एज, इसका मीनिंग होता है जो ही या फिर जैसे ही।
देखिए क्या होता है कि जब भी ऐसे सेंटेंसेस बनते हैं कि मतलब जैसे ही एक काम हुआ उसी के बाद जस्ट बाद दूसरा काम हुआ, ठीक है, कोई एक एक्शन खत्म होने के तुरंत बाद दूसरा काम स्टार्ट हो जाता है, तो हम वहाँ पर जैसे ही या फिर जो ही हिंदी वाले सेंटेंसेस में बोलते हैं, जिसके लिए हमें इंग्लिश में यूज़ करना होता है एज सुन एज। जैसे कि जैसे ही मैंने पढ़ाना स्टार्ट किया सभी लोग चुप हो गए या फिर सभी लोगों ने लिखना स्टार्ट कर दिया। जैसे ही वह वहाँ गई या फिर जैसे ही वह स्टेज पर गई सभी ने ताली बजाना शुरू कर दिया। तो जब कोई एक काम होता है उसके जस्ट तुरंत बाद दूसरा काम स्टार्ट हो जाता है, वहाँ पर हम लोग यूज़ करते हैं एज सुन एज। चलिए एग्जाम्पल्स देखते हैं। As soon as the bell rang, जैसे ही बेल बजी, आई रैन आउटसाइड, मैं बाहर चली गई। आपको सेम रूल यहाँ पर फॉलो करना है। एज सुन एज के बाद आपको जो टेंस यूज करना है वो या तो प्रेजेंट में रहेगा या फिर पास्ट में रहेगा, इतना आपको ध्यान रखना है। तो देखिए as soon as the bell rang, जैसे ही बेल बजी, आई रैन आउटसाइड, मैं बाहर चले गई। या फिर I will go to the shop. Guys देखिए यहाँ पर क्या हुआ है, एज सुन एज के बाद आने वाला सेंटेंस फ्यूचर में नहीं है, इसके पहला जो सेंटेंस है वो फ्यूचर में है, ना कि एज सुन एज के साथ वाला सेंटेंस फ्यूचर में। तो यहाँ पर ये रूल ध्यान रखें कि एज सुन एज के साथ या तो प्रेजेंट या पास्ट, बाद वाले सेंटेंस में आप लगा सकते हैं फ्यूचर वाले, बाद वाले सेंटेंस में आप फ्यूचर टेंस ऐड कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर नहीं। तो देखिए क्या हुआ, I will go to the shop, मैं शॉप पर जाऊँगी as soon as it stops raining, जैसे ही बारिश रुकेगी मैं शॉप पर चली जाऊँगी। ठीक है, तो सेम रूल आप एज सुन एज को बाद वाले सेंटेंस में ऐड कर सकते हैं, जैसे I ran outside as soon as it या फिर बेल रैंग। देखिए हमने यहाँ पर क्या किया, ये वाला सेंटेंस हमने पहले बना दिया और ये वाला जो सेंटेंस है इसको हमने बाद में ऐड कर दिया। तो आप ऐसा भी कर सकते हैं। कुछ और सेंटेंसेस देखते हैं। As soon as she goes to work, जैसे ही वह काम पर जाती है या जाएगी, she will call you, वह आपको कॉल कर देगी। तो हिंदी वाले सेंटेंसेस, सेंटेंसेस में भले ही आपका गागेगी वर्ड आ रहा है, लेकिन इंग्लिश में नहीं लगेगा, इंग्लिश में आपको प्रेजेंट सिंपल में बनाना है। रानी गॉट मैरिड, रानी की शादी हो गई। As soon as she graduated from college, जैसे ही उसने अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट किया या फिर जैसे ही उसने अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट किया उसकी शादी हो गई। तो आप ऐसे बना सकते हैं। कुछ और सेंटेंसेस देखते हैं। जैसे मैंने कहा जैसे ही वह स्टेज पर गई सभी ने तालियाँ बजाना शुरू कर दिया। जैसे ही वह स्टेज पर गई तो क्या होगा, as soon as she went on the stage, as soon as she went on the stage. Sentence कौन सा लिया हमने, पास्ट में। एवरीबडी स्टार्टेड क्लैपिंग, सभी ने तालियाँ बजाना शुरू कर दिया। या फिर प्रेजेंट में ले लेते हैं, जैसे ही हम प्रैक्टिस करेंगे हम इंग्लिश बोलना शुरू कर देंगे। तो हिंदी में मेरे सेंटेंस में गागेगी आ रहा है तो आप सोचेंगे कि हम यहाँ विल लगा दें, लेकिन ऐसा नहीं होगा गाइस। आपको यहाँ पर प्रेजेंट टेंस में बनाना होगा, भले ही फ्यूचर आ रहा है, यही इसका रूल है कि इसके बाद आने वाला सेंटेंस आपको फ्यूचर में नहीं बनाना है। तो आपने क्या कहा, जैसे ही हम प्रैक्टिस करेंगे हम इंग्लिश बोलना शुरू कर देंगे या फिर हम इंग्लिश सीख जाएंगे। तो as soon as we start practicing we will learn English, हम इंग्लिश सीख जाएंगे। जैसे ही मैं यहाँ आई, as soon as I came here, जैसे ही मैं वहाँ गई, as soon as I went there, जैसे ही हमने बोला, as soon as we spoke. तो प्रेजेंट या फ्यूचर, जो ही जैसे ही, इसके लिए आप लगा देंगे एज सुन एज। गाइस हमारा नेक्स्ट conjunction यहाँ पर दिया हुआ है एज वेल एज। इसका मीनिंग होता है साथ ही साथ। ये शो करता है नॉट ओनली बट ऑल्सो को, मतलब यानी कि आपने सिर्फ ऐसा ही नहीं किया बल्कि वैसा भी किया, ठीक है। मतलब आपने किसी एक चीज़ ही को नहीं लिया। मतलब ये भी हम समझ सकते हैं कि जब आप किसी व्यक्ति के एक से ज़्यादा या तो क्वालिटी बता रहे हैं या फिर किसी एक व्यक्ति की बात ना करके आप उसके साथ साथ दूसरे व्यक्ति की भी बात कर रहे हैं। चलिए समझते हैं एग्जाम्पल से। साथ ही साथ ये तो क्लियर हो गया। She as well as I is learning English. यहाँ पर सेंटेंस का मीनिंग निकल रहा है कि वह और साथ ही साथ मैं भी इंग्लिश सीख रही हूँ, मतलब वह ही नहीं सीख रही बल्कि मैं भी सीख रही हूँ। तो ये तो हो गया she as well as I is learning English. अब आप सोचेंगे कि यहाँ पर आई के साथ में इज दिया हुआ है, ये क्या रूल है। बस अब यही रूल को हमें ध्यान में रखना है जिसमें स्टूडेंट्स अक्सर गलती करते हैं। गाइस देखिए, एज वेल एज जब दो सब्जेक्ट के बीच में आता है, यहाँ पर दो सब्जेक्ट है हमारे, एज वेल एज उनके बीच में आ रहा है, तो जो हमारी हेल्पिंग वर्ब रहेगी, ओके, या फिर जो हमारी मेन वर्ब रहेगी वो रहेगी हमारी फर्स्ट सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग। मतलब हमने यहाँ पर जो इज यूज किया है वो शी के लिए यूज किया है और हमें हर बार ऐसा ही करना है। जब भी आपका एज वेल एज conjunction दो सब्जेक्ट के बीच में आता है तो आप क्या करेंगे, जो हेल्पिंग वर्ब या फिर मेन वर्ब आप यूज करेंगे वो पहले सब्जेक्ट को देखते हुए करेंगे, ठीक है। और इसीलिए हमने यहाँ पर क्या किया, she as well as I is learning English. अब वो सुनने में आपको थोड़ा सा हो सकता हो कि ऐसा लगे कि यार आई के साथ इज आ रहा है, लेकिन हमें यहाँ पर ये नहीं देखना है कि हमने आई के साथ इज लगाया, हमें तो देखना है हमने शी के साथ में इज लगाया। अच्छा, सेंटेंस मान लीजिए कुछ इस तरह से होता, they as well as he dash learning English, मतलब वे साथ ही साथ वह भी इंग्लिश सीख रहा है। अब हम क्या करेंगे, एज वेल एज तो ठीक है, हमने क्या किया, दो सब्जेक्ट के बीच में लगाया, तो अब जो हेल्पिंग वर्ब आएगी वो किसके अकॉर्डिंग आएगी, फर्स्ट सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग। तो दे के साथ क्या लगता है, आर लगता है, तो हम बोलेंगे they as well as he are learning English. तो आप ये मत देखिए कि ही के बाद आर आ रहा है, आप तो ये देखिए कि जो आर है वो हमने फर्स्ट सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग लगाया।
तो गाइस इसमें जो रूल आपको याद रखना वो यही रखना है कि जब एज वेल एज का यूज़ आप दो सब्जेक्ट के बीच में कर रहे हैं तो आपकी जो हेल्पिंग वर्ब रहेगी या मेन वर्ब रहेगी वो फर्स्ट सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग रहेगी, ठीक है, जिसका मीनिंग होता है साथ ही साथ। चलिए कुछ और एग्जाम्पल्स देखते हैं। आई बॉट अ मोबाइल, मैंने एक मोबाइल खरीदा as well as a laptop और साथ ही साथ एक लैपटॉप भी खरीदा। I bought a mobile as well as a laptop. Next है शी इनवाइटेड मी, उसने मुझे इनवाइट किया as well as my family और साथ ही साथ मेरी फैमिली को भी। तो सेंटेंस हुआ she invited me as well as my family. Next है he as well as you. अब देखिए अगेन यहाँ पर सेम रूल अप्लाई होगा, he as well as you is tired of this work, मतलब वह और साथ ही साथ तुम भी इस काम को कर कर थक गए हो। तो हमने यहाँ पर यू के साथ इज नहीं लगाया, हमने फर्स्ट सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग इज लगाया। कुछ और सेंटेंसेस देखते हैं। जैसे मैंने कहा कि वह इंग्लिश के साथ साथ फ्रेंच भी सीख रही है, एज वेल एज मतलब साथ ही साथ, तो वह इंग्लिश सीख रही है साथ ही साथ वह फ्रेंच भी सीख रही है। She is learning English as well as French. Ram as well as Shyam, okay, या फिर books as well as magazines, या फिर laptop as well as computer, villages as well as cities, ठीक है। तो कुछ और सेंटेंसेस देखते हैं। जैसे बोल सकते हैं कि मैंने टेंसेस पढ़ाए और साथ ही साथ conjunctions भी पढ़ाए। I taught tenses as well as conjunctions, I taught tenses as well as conjunctions, ठीक है। तो एज वेल एज का मीनिंग क्या होता है, साथ ही साथ। ये सेंटेंसेस का आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं ताकि अगर आपको कोई कंफ्यूजन है आप इनके रूल्स को समझ लें और इसको याद कर लें। गाइस हमारा नेक्स्ट यहाँ पर conjunction दिया हुआ है एज फार एज, बहुत ही कॉमन conjunction है जिसका मीनिंग होता है जहाँ तक। ये conjunction तब यूज़ किया जाता है जब आप किसी चीज़ के बारे में श्योर नहीं हैं और आप बोल रहे हैं कि हाँ जहाँ तक मुझे लगता है, जहाँ तक मेरा मानना है, जहाँ तक मेरा विश्वास है, इस तरह के सेंटेंसेस हम इसमें बनाते हैं। एग्जाम्पल देखते हैं। As far as I am aware, जहाँ तक मैं अवेयर हूँ ऐसा हो रहा है। As far as I am aware it is happening, okay. या फिर as far as I am aware it is spreading all over the country, जहाँ तक मैं अवेयर हूँ यह पूरे कंट्री में फैल रहा है। कोई डिसीज हो सकती है, कुछ भी हो सकता है। तो as far as I am aware, तो यहाँ पर आपने क्या किया, जहाँ तक के लिए आपने एज फार एज लगा दिया, मैं अवेयर हूँ उसके लिए आपने I am aware लगा दिया। और गाइस इसके बाद आप जो सेंटेंस चाहे वो ऐड कर सकते हैं। देखिए एक और देख, एग्जाम्पल देखते हैं।
As far as I am concern, मतलब जहाँ तक मेरा सवाल है, जहाँ तक मेरा विश्वास है, कहीं ना कहीं उसी को शो करता है कि जहाँ तक मेरा सवाल है, जहाँ तक मेरा विश्वास है, तो as far as I am concern everything is fine, सब कुछ ठीक है। या फिर I don't want to say anything about education system. Clear? तो इसके बाद आप जो सेंटेंस चाहे वो बोल सकते हैं। As far as I know, जहाँ तक मुझे पता है, जहाँ तक मैं जानती हूँ, या फिर जहाँ तक मुझे लगता है। तो सेंटेंस जहाँ तक मुझे लगता है वह यहाँ नहीं आएगी। As far as I think या फिर as far as I know she will not come here. I think का यूज भी आप कर सकते हैं। As far as I think she will not come here, जहाँ तक मुझे लगता है वह यहाँ नहीं आएगी। As far as I believe, जहाँ तक मेरा मानना है, ठीक है। As far as I believe people believe in superstition, जहाँ तक मेरा मानना है लोग अंधविश्वास में विश्वास करते हैं। तो गाइस आपको कुछ नहीं करना है, एज फार एज के इतने कोई रूल्स नहीं है। आप इसको यूज़ करेंगे जब आपको हिंदी वाले सेंटेंसेस में जहाँ तक बोलना चाह रहे हो, जैसे जहाँ तक मुझे लगता है, as far as I think, जहाँ तक मेरा मानना है, जहाँ तक मेरा विश्वास है, as far as I believe, बाद वाला सेंटेंस आप जो चाहे बना सकते हैं। सो आई होप गाइस ये छोटा सा प्रयास मेरा conjunctions को समझाने का आपको अच्छा लगा होगा, आपको समझ में आया होगा। अगर आपको समझ में आया है तो मुझे कमेंट में आप ज़रूर बताइएगा कि मैम हमें ये सारे conjunctions अच्छे से समझ में आ गए। इससे मुझे मोटिवेशन मिलेगा और मैं नेक्स्ट पार्ट बाकी conjunctions का आपके लिए लेकर आऊँगी। सो गाइस आपका कमेंट और फीडबैक मेरे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो आप ज़रूर करिएगा, ज़रूर बताइएगा। चलिए गाइस, तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें ताकि इस तरह की वीडियोस आप लोगों को मिलती रहे। कुछ एक्सरसाइज मैं आप लोगों के साथ में शेयर करूंगी ताकि आप इनकी प्रैक्टिस करें और इनका यूज़ कर पाए। मिलते हैं गाइस हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care.